हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel one day exam target पर। यहाँ पर हम देखेंगे हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके CTET, UPTET, SUPERTET सभी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। हिंदी क्वेश्चन के साथ साथ यहाँ पर हिंदी Pedagogy भी इसमें कवर किया जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? आप उपचारात्मक शिक्षण कैसे कर सकते हैं? भाषिक नियमों के ज्ञान पर, समय व अवधि पर, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर या उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर। तो उपचारात्मक शिक्षण आप तभी कर सकते हैं जब आपको समस्याएँ पता होंगी। तो समस्या और समस्या के कारण की सही पहचान करके आप उपचारात्मक शिक्षण दे सकते हैं और तभी ये सफल होगा। जब तक आप समस्या के कारण की आप सही पहचान नहीं करेंगे तब तक आप उपचारात्मक शिक्षण नहीं दे पाएँगे और फिर वो सफल भी नहीं होगा। उपचारात्मक शिक्षण आप तभी दे पाएँगे जो समस्या होगी उसको सुधारने के लिए। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट है, भाषा शिक्षण में जो पाठ्य पुस्तक है क्या है? भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक एक साधन है। ऑप्शन सी सही हो जाता है, ये एक साधन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है, हिंदी की कक्षा में प्रायः हिंदी तर भाषी बच्चे हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं, क्योंकि हिंदी की कक्षा में प्रायः हिंदी तर, हिंदी से इतर यानी कि दूसरी भाषा के बच्चे हिंदी सीखने में कठिनाइयों का सामना करते हैं, क्यों? वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीखते, ये बात बिल्कुल भी नहीं हो सकती। हिंदी सीखने के प्रति उनमें अरुचि होती है तो फिर वो सीखते क्यों? हिंदी बहुत कठिन भाषा है, बिल्कुल नहीं। ऑप्शन आपका डी ही बच रहा है तो डी सही होगा। प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है, इसीलिए उन्हें सीखने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऑप्शन कहानी सुनाने से क्या होता है? बच्चे प्रसन्न होते हैं। देखिए आपको बेटर ऑप्शन चूज करना है। बच्चे प्रसन्न तो होते हैं, बच्चे कक्षा में एकाग्रचित्त होकर के शांत बैठते हैं, बच्चे अनुशासित होते हैं, बच्चों की कल्पना शक्ति व चिंतन शक्ति का विकास होता है। तो बेटर ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है। बच्चों की जो कल्पना शक्ति होती कहानी सुनते सुनते वो उनमें इमेजिनेशन खूब हो जाता है और वो चिंतन भी करते हैं। तो चिंतन शक्ति और कल्पना शक्ति दोनों का विकास होता है कहानी सुनाने से। तीनों ऑप्शन से बेटर है चौथा ऑप्शन। अगला हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है, बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? लेखन कौशल आप जिससे इवेल्युएट कर सकें। अपने अनुभवों को लिखना, श्रुतलेख या पाठाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना, सुंदर लेख का अभ्यास करना। ऑप्शन ए सही हो जाता है। जो बच्चे का लेखन कौशल है उसका मूल्यांकन करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि उनको आप बोलिए कि वे अपने अनुभवों को लिखें।
ऑप्शन आपका ए सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट है, बोलना कौशल में महत्वपूर्ण क्या है? बोलना कौशल में महत्वपूर्ण क्या है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही होगा। देखिए, स्पष्ट और शुद्ध उच्चारण, आलंकारिक भाषा का प्रयोग, मधुर वाणी। ऑप्शन आपका ए सही होगा यहाँ पर। संदर्भ और स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना। अगर आप बोलना कौशल में एक्सपर्ट हैं, यानी कि आप में बोलने का कौशल है, तो आप समय और स्थिति के अनुसार जो संदर्भ है जिस पर बात की जा रही है उसी के अकॉर्डिंग आप बात करेंगे, तभी तो आपको कौशल माना जाएगा, कुशल माना जाएगा ना। ऑप्शन आपका ए सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट है, एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या है? एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या है? ऑप्शन कौन सा सही होगा आपका? आप आराम से ध्यान से क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप ऑप्शन पढ़िए। एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियां तैयार करना। एक कक्षा जिसमें बहुत भाषा को जानने वाले, बहुत भाषा के बच्चे हैं, कई भाषाओं के बच्चे हैं, तो उस कक्षा में आप शिक्षण के लिए कौन सी रणनीति बनाएंगे जिससे कि सभी बच्चे ग्रास्प कर सके, ग्रहण कर सके और सभी बच्चे अधिगम की प्रक्रिया में हिस्सा ले सके। तो विकल्प आपका यहाँ पर डी सही हो जाता है। सबसे बड़ी चुनौती आपकी शिक्षक के रूप में यही होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन जो भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? कौन सा ऑप्शन है? बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा प्रयोग में नियम बना सकते हैं। भाषा परिवार में रहकर अर्जित की जाती है। ये पूछा, यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल यानी कि सही नहीं है, प्रतिकूल है। प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है, या ऑप्शन डी व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा, ऑप्शन आपका डी ही सही होगा। ये भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के एकदम से प्रतिकूल है कि व्याकरण के नियम सिखाने से आप बच्चों की भाषा का विकास शीघ्रता से करा सकते हैं या फिर उनमें भाषा विकास शीघ्रता से होगा। नियम रटाने से इनमें भाषा का विकास नहीं हो सकता। रटने की प्रवृत्ति पर पर बल बिल्कुल भी नहीं देना है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे? एक भाषा शिक्षक के रूप में आप किस बात का अधिक महत्व देंगे? एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में लिंक को शेयर भी करेंगे और एक टारगेट रखिए कि आप जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं आपका हंड्रेड परसेंट हो, एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, ये समझ करके आप एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं और क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन एक, बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात का अधिक महत्व देंगे?
ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली भांति समझाना। देखिए, भाषा शिक्षक के रूप में बात कही जा रही है और बहुत सांस्कृतिक कक्षा है। बच्चों को व्याकरण सिखाना, स्वयं शुद्ध भाषा प्रयोग या बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना। विकल्प आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा। जब भी आप अवसर देंगे, बच्चा जब अवसर लेता है, यानी कि अवसर जब उसे मिलता है तो खुद से करता है। जब वो ज़्यादा से ज़्यादा भाषा का प्रयोग करेगा तो फिर ज़्यादा वो सीख पाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर पर कौन सा जो भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है। स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना ये उद्देश्य में है। वर्णमाला को सही क्रम से कंठस्थ कराना, ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बताना ये तो है। विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना ये भी है। कंठस्थ कराना, तो प्राथमिक स्तर पर वर्णमाला के क्रम में कंठस्थ करना भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। ऑप्शन आपका बी सही होगा। जबकि स्पष्टता और आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना, ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बताना और विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, ये सभी शिक्षण के उद्देश्य के अंतर्गत आता है। अगले क्वेश्चन पर हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है? गृह कार्य के बारे में आपको बताना है कि कौन सा कथन उचित है। ये अभिभावकों को व्यस्त रखने का उत्तम साधन है? बिल्कुल नहीं। बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए? बिल्कुल सही बात है। अभ्यास मात्र है गृह कार्य। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर सही हो जाता है, ऑप्शन बी सही होता है। बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन बी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल हैं। भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल कौन से हैं? सुनना, बोलना, बोलना, लिखना। अब देखिए अभिव्यक्त करने वाले कौशल, ऑप्शन आपका बी सही हो जाता है। बोलना और लिखना, आप बोलेंगे तब भी आप अपनी चीज को अभिव्यक्त कर रहे हैं, लिखेंगे तब भी आप अपनी बात को अभिव्यक्त कर रहे हैं। भाषा के चार कौशल हैं। सुनना, सुबोपली, देखिए सुनना, सुबोपली, सुबोपली, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो अभिव्यक्ति के साधन आप तो सुन रहे हैं और पढ़ रहे हैं, लेकिन बोलना और लिखना ये अभिव्यक्ति के कौशल हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में आपको यहाँ पर असत्य कथन बताना है। बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और स्वतः रूप से भाषा परिमार्जन कर लेंगे, बिल्कुल सही बात है। स्वतः रूप से जो भाषा परिवेश है उसमें स्वतः रूप से ये परिमार्जन कर लेंगे। बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय आते हैं, ठीक है, नेक्स्ट है, अब और सारे ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं ना। बच्चों की भाषा संकल्पना, जो भाषा का कॉन्सेप्ट है, और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभासी भाषा सीखने में सहायक होता है। बिल्कुल गलत ऑप्शन एकदम से, यानी कि आपका ऑप्शन सी ही सही होता है। जो दोनों में विरोधाभास होता है वही सीखने में सहायक होता है, बिल्कुल नहीं। ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है। यहाँ पर पूछा जा रहा है बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। अब यहाँ पर चौथा भी देख लें, सुधार के नाम पर की जाने वाली टिप्पणियों व निरर्थक अभ्यास से बच्चों में अरुचि उत्पन्न हो सकती है। तो ये भी सही बात है, लेकिन ये जो है ये असत्य है, ये सही चीज़ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है आपको बताना है। विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशल पर ही ध्यान पर ही बल देना चाहिए। देखिए उचित की बात पूछी जा रही, यानी कि तीन अनुचित होंगे, तो अनुचित ये भी है। केवल सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम से ही सीखते हैं बच्चे, ऐसा भी नहीं है। भाषा के चारों कौशल परस्पर अंतः संबंधित हैं, बिल्कुल सही बात है, विकल्प आपका सी सही है। चारों कौशल आपस में संबंधित हैं। देखिए चौथा लिखा गया, अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी, बिल्कुल गलत। ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है, यही कथन आपका उचित है। जब भी आप क्वेश्चन पढ़िए, देखिए आपको एक ही काम करना है, एलिमिनेट करना है, जितनी भी निगेटिव चीज़ें हैं उसे आप साइड करते जाइए, साइड कर करके छांटते जाइए ऑप्शंस को। बात समझ में आ रही है? बस ऐसे ही। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य होता है? पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य होता है? चित्रों से पाठ्यपुस्तक आकर्षक बनती है, चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, चित्र देने का प्रचलन है, या चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं। ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है। चित्र जो अमूर्त कॉन्सेप्ट होता है उसे समझने में ये सहायता करते हैं। जो अमूर्त संकल्पनाएं होती हैं वो चित्र के माध्यम से समझ में आ जाती है। जब भी कभी आप कुछ नहीं समझ पाते, चित्रों के माध्यम से अगर समझाया जाता है डायग्राम से, फिगर से, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से उसे समझ लेते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। देखिए आपके एग्जाम में गद्य और पद्य से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसमें एक कविता है, पंक्तियाँ हैं इसमें कविता की, यानी कि पद्य आप यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं और इससे रिलेटेड पूछा जाएगा क्वेश्चन, आपको रिप्लाई करना है। तो क्या होता है, इसके लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक हम बताते हैं। तो अगर जैसे आप एग्ज़ाम हॉल में बैठे हुए हैं, आपके पास गद्य या पद्य की लाइन आ रही है, तो उसे आप ना पढ़ करके पहले आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए एक बार, जितना भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन। जैसे कभी लोगों को कहाँ नहीं जाने देगा, कभी लोगों को कहाँ नहीं जाने देगा, माइंड में बैठा, कभी किस तरह के व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है, फिर कभी लोगों को क्यों जगाना चाहता है? अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूँगा, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इतने आपने पढ़ लिए। अब जरूर एक दिमाग में आया कि कहाँ कहाँ पर आपको रुकना है। जैसे कभी लोगों को क्यों जगाना चाहता है, कभी किस तरह के व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है, कभी लोगों को कहीं नहीं जाने देगा, ठीक है, कहाँ नहीं जाने देगा। तो ये इतने तीन क्वेश्चन हो गए। अब यहाँ पर जब भी आप पढ़ेंगे तो तीनों जो प्रश्न पूछे गए हैं उसी को माइंड में रख करके आप पढ़ेंगे। तो ये है, अब न गहरी नींद में तुम सो सको, अब न गहरी नींद में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूँ। अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूँगा, अरुण उदयाचल सजाने आ रहा हूँ। कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम, साधना से सिहर कर मुड़ते रहे तुम, अब तुम्हें आकाश में उड़ने न दूँगा, आज धरती पर बसाने आ रहा हूँ। ये लाइन है सोहनलाल द्विवेदी की और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कभी लोगों को कहाँ नहीं जाने देगा, कभी लोगों को कहाँ नहीं जाने देगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही हो जाता है। देखिए, पतन की गहराई पर कभी मानव में अपनी कविता के माध्यम से जीवंतता पैदा करता है, वह किसी को भी पतन की राह पर नहीं जाने देता है। ठीक, अतल अस्ताचल तुम्हें जाने ना दूँगा, अरुण उदयाचल सजाने आ रहा हूँ। तो पतन की राह पर यह नहीं जाने देगा कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएँगे, कभी किस तरह के व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है, कभी किस तरह के व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है? जो अत्यधिक प्रेरित है, जो बहुत परिश्रमी है, या जो जीवन की कठोर वास्तविकता से बेखबर है। ऑप्शन आपका सही हो जाता है सी ही। ठीक है, कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम, जो कठोर वास्तविक वास्तविकताओं से बेखबर हैं उन्हें ये संबोधित कर रहा है कवि। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, कभी लोगों को क्यों जगाना चाहता है, कभी लोगों को क्यों जगाना चाहता है? ताकि लोग गीत सुन सके, ताकि मनुष्यों में गतिशीलता आ सके और वे प्रगति पथ पर आगे बढ़ सके। तो बहुत ही क्लियर सा ऑप्शन, विकल्प आपका बी सही हो जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएँगे। अगला आपका क्वेश्चन है, अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूँगा पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इस पंक्ति में अलंकार है, ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, अनुप्रास अलंकार। तो अनुप्रास अलंकार इसमें क्यों है, बहुत ही क्लियर सा समझ में आ रहा है। अतल अस्ताचल, तो आप लोग मुझे समझाइए अनुप्रास अलंकार कहते किसे हैं? सभी बच्चे हिंट समझ गए होंगे और बहुत आसानी से आप लोग रिप्लाई कर सकते हैं। हमने बहुत ही डिटेल में सब कुछ पढ़ाया, अलंकार वगैरह क्लियर हो गया आपका। पिछली वीडियो आप देखेंगे तो अलंकार को मैंने ट्रिक के माध्यम से भी पढ़ाया है। चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कविता का उप, उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकता है? एक बढ़िया सा शीर्षक कविता का क्या हो सकता है? हर्ष, कोलाहल, आकाश या जागृति? ऑप्शन डी सही हो जाता है, जागृति। मेनली कवि लोगों को जगाने का काम कर रहा है, ठीक है। जो कठोर वास्तविकताओं से बेखबर हैं, सो रहे हैं, जो सपने में उड़ रहे हैं, उन्हें वो जगाने का काम कर रहा है। तो विकल्प आपका डी सही हो जाता है, जागृति। नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। आपको कैसे लगे हमेशा की तरह फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए है, भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल हैं। भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल कौन से हैं आपको बताना है। सुनना बोलना या बोलना लिखना, पढ़ना लिखना या सुनना पढ़ना। कमेंट सेक्शन आपका वेट कर रहा है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाइए और सभी लोग रिप्लाई ज़रूर कर दीजिए। सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन था, फिर भी आपके फीडबैक का हम इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. Thank you so much, love you all, bye bye and take care. जय हिंद।